नमस्कार आप देख रहे हैं कोड़वा न्यूज और आपके साथ मैं हूँ सूजल वर्मा प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी ने आज कोड़ रेल वे स्टेशन सहीद देश की सेकड़ों रेल वे स्टेशनों का अम्परित भारत स्टेशन योजना के तहत सिलन ने आसकिया इस कारिकरम में 273 सिंग रावत, राजय मंत्री, राजिय इंदर अंथवाल, जिल अध्यक्स उरेंदर रावत और मंडि समेती के अध्यक्स सुमन कोटनाला सहीत कई अथिती मोजूद रहे आज के सकारिकरम में पियम मोधी के साथ रेल मंत्री अश्वणी वैशनव, यूपी के सीम योगी अधितेनाच, सीम पुसकर सिंग्धामी भी वर्चोली जुड़े जिसमें बताया कि स्टेशनों का अधुनी करण और उनका नवनिर्वान होगा जिसके चलते हैं रेल्वे में सफर करने वाले नागरिकों को उच्छतम सुधाय मिल सकेंगी साथ ही रेल्वे यात्रा सुगम हो सकेगी आपका बता दे कोटदुआ रेल्वे स्टेशन वर्च 1885 में बना था जो देश की सबसे पुराने रेल्वे स्टेशनों में से एक रेल्वे स्टेशन है और अब इस नविनिकरण में स्टेशन के दो गेट, सर्कुलेटिंग एरिया, नए प्लैटफॉर्म, लेफ्ट, एक्जेक्यूटिव लाँज, देव्यांगों के लिए स्टेशन वाश्रूम, एसी वेटिंग रूम, पार्किंग एरिया, दो मंजिला बेल्डिंग, फ्री वाइफाई, लोकल उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए स्टॉल और ओवर रूव ब्रीज के निर्मान कार्य होगा कोड़द्वार इल्वेस्टिशन का नविनी करण न सिर्फ कोड़द्वार, बलकि पूरे गड़वाल मंडल के रोजगार और परियतन के नजिरिये से भी लाबदायक होगा विदान सभा अध्यक्ष प्रदिनिधी, अध्यक्ष गॉसेवा हायोग मानिय श्री राजेंद्र अन्खवाल जी, अध्यक्ष मंडी समिती कोड़वार मानिय सुमन कोड़नाला जी, मंडल रेल प्रभंदक उत्तर रेल्वे मुरादबाद मानिय श्री राजकुमार सिंग ज हमारे साथ 500 से अधिक रेलवेस्टेशनों और डेड़ हजार से ज्यादा दूसरी जनों से लाखों रूप जुड़े हैं तो इस वर्ष का रेलिवे बजेट दाई लाग करोग रूपिये से अधिक का है यह स्वभाग्य से पुरे देश में ही भारत विक्सित यात्ता अमरित काल के तरह अमरित योजना जो रेलवे की के लिए 554 इस्टेशनों का जिर्णों धार और और बिरीज और अंडर पास बनाने का एक साथ इतना बड़ा कारेकरम लाखों लोगों ने एक साथ इसको देखा है मान्य मोदईजी ने हमारे कोड़दार को भी यह स्वभाग्य दिया है कि एक विक्सित इस्टेशन यहां बने मौडल मौडल और विक्सित जिससे के हमारी जो समस्याइं हैं प्रेटन की वो जो संभावना हैं उनको बल मिलेगा और साथ ही जो हमारा करणों अस्रम है उसक अब आपके सपनों का घर बनवाए एक्सपर्ट इंजिनियर से नक्षस लेकर निर्मान तक सभी कार्यों के लिए संपर्क करें